नमस्कार दोस्तों, seven things which you should teach your parents if they are above sixty years, sixty, sixty five, seventy, seventy five तक के भी हैं तो आपको ये बताना और सिखाना है। मेरे बहुत वीडियोस में कई बार लोग बोलते हैं अरे तुम बुजुर्गों का आदर नहीं करना देते हो, तुम ऐसे करते हो। आपको पता है क्या क्या comments आते हैं मुझे, ठीक है, क्योंकि बुजुर्गों को लगता है। आज आपके पेरेंट्स की प्रैक्टिकल सेवा और उनकी लाइफ में खुशी लाने की चीज़ बताऊंगा प्रैक्टिकलिटी के साथ, जिससे आपकी लाइफ में सुकून आएगा। अगर आप मेरे को ट्वेंटीज़, थर्टीज़, फोर्टीज़ में भी हैं, अगर मुझे सुन रहे हैं, आपको ये सात काम करने हैं। ये सात काम कोई मुश्किल नहीं है, सातों के सातों करोगे। मुझे बताना कौन से कर रहे हो ऑलरेडी बताना, और ये मत बोलना डिफ़िकल्ट है, बहुत आसान है करना, आपको सिखाना पड़ेगा, ठीक है। और अगर आप बुजुर्ग हैं और मुझे खुद सुन रहे हैं तो ये सातों काम आप खुद ही सीख लो तो बेटर है अपने बच्चों से, और या करवा लो या इसके तरफ ध्यान देना। बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है। पहला टॉपिक, पहला, पहला काम, ठीक है, इस अपने पेरेंट्स को डिजिटल बैंकिंग और ये पेटीएम, जी पे और ये सारे काम कर रहे हैं सिखा दो। इसके चक्कर में they are so dependent on somebody else. Bank में जाएंगे, कभी एटीएम से पैसे निकाल रहे हैं, कभी वहाँ जा रहे हैं, कभी पासबुक अपडेट करा रहे हैं, सब कुछ उनको बताओ कंप्यूटर पे, मोबाइल पे हो जाता है। My audience is पढ़ा लिखा middle class to upper middle class audience ही है, तो अब बाकी लोग पीछे है नहीं ऑडियंस, तो वो जिक्र मत करना कि भाई हमारे तो पढ़े लिखे नहीं हैं। अगर आपके पेरेंट्स पढ़े लिखे बहुत ज़्यादा नहीं हैं तो भी मोबाइल यूज़ करते हैं, वो आप चीज़ सिखा सकते हो, ठीक है। बहुत इसमें कॉलेज की डिग्री की ज़रूरत नहीं है, नंबर्स अगर they can understand, ठीक है। तो ये चीज़ पहली आप ज़रूर कराओ। दूसरी चीज़, you ensure that your father, specially क्योंकि मदर्स तो मुझे लगता नहीं ड्राइविंग करती हैं, your father should not be driving much in well sixties and seventies, specially on highway. ये आपके जीवन का सबसे एक तरह से डेंजरस काम है कि अगर आपकी जीवन में एक बुजुर्ग है, नहीं मेरे को तो दिखता सब सही है, अरे तो किस चीज़ के लिए वेट करो, जब दिखना कम हो जाएगा, जब कोई कांड हो जाएगा, क्योंकि उसका स्पिल ओवर इफेक्ट आपके ऊपर आने वाला है। ये जितनी भी चीज़ मैं समझा रहा सिखा रहा हूँ, ये एन आर आईज़ के लिए वर्क करता है, जो दूसरी जगह नौकरी कर रहे हैं, बैंगलोर में पेरेंट्स रहते हैं, जींद में, किसी के कैथल में, किसी के कुछ छोटे शहर में, आप कहीं अलग काम कर रहे हो, आपको इंश्योर करना है ये चीज़ that they get use to hiring taxis. बड़ा शहर है तो उबेर ओला का सिस्टम पता होना चाहिए, अदरवाइज़ ड्राइवर घंटों के हिसाब से भी मिलते हैं आज के दिन, पूरे आपको सैलरी पे रखने की ज़रूरत नहीं, बहुत ड्राइवर्स के नंबर हैं, पहले से आप बता लो, बुक कर लो, चार पाँच घंटे के पाँच सौ छः सौ रुपये का सिस्टम चल रखा है। खुद गाड़ी चलाना बहुत डेंजरस है, स्पेशली हाईवेज़ में। And what is the cut off time when some बुजुर्ग should stop driving. मतलब वो जैसे आप बॉल आपको अच्छे से दिख रही है, तब आप क्रिकेट छोड़ना चाहते हो, जब आपके मुंह पे लगनी शुरू हो जाए तब आपको छोड़ना चाहिए। आप ये देख लो, यू कांट वेट, बिकॉज इसमें आपकी जान तो जोखिम में है ही है, कुछ गड़बड़ करोगे किसी और की भी जान जोखिम में है। Some point of time you have to realise कि जो हमारा नर्वस सिस्टम है, रिफ्लेक्सेस हैं, ब्रेन है एंड रिएक्शन टाइम है, वो ड्रास्टिकली इफेक्ट होता है। तो थोड़ा छोटे डिस्टेंस तक छोटी गाड़ी घुमानी है, चलो घुमा ली, बाज़ार चले गए 200-500 मीटर, बट कहीं भी अगर ट्रैफिक में फंसना है या हाईवे पे जाना है तो प्लीज़ इंश्योर, ये बहुत बड़ी चीज़ है, ये सेवा ही कर रहे हो आप उनकी। तीसरी चीज़ जो आपको इंश्योर करानी है पेरेंट्स की, माता पिता दोनों की पीछे पड़ के, क्योंकि वो करते नहीं हैं पेरेंट्स किसी के, जिनके करते हैं वो फिर पेरेंट्स खुश हैं, और जिनके पेरेंट्स खुश हैं उनके बच्चे खुश हैं। 99% लोगों के पेरेंट्स ही बहुत दुखी हैं, इसलिए लोग दुखी हैं। चैनल का काम है हैप्पीनेस बढ़ाना, सुकून बढ़ाना, तो इसलिए बता रहा हूँ, प्रैक्टिकल कंसल्टेशन से बता रहा हूँ। आपको अपने पेरेंट्स को मूवीज़ और आउटिंग्स के लिए प्रोत्साहित करना है। अब आप बोलोगे मूवीज़ के लिए करना है तो खुद क्यों नहीं, खुद नहीं जाते वो, आपकी बीवी से नहीं बनती है आपकी माँ की, आपको पता है सालों साल से, अब वो गाली गलौच नहीं हो रहा, लड़ाई झगड़े नहीं हो रहे, तू तू मैं मैं नहीं हो रही, तो इसका मतलब नहीं दोस्ती बहुत हो रखी है, वो नहीं जाएगी। और आप अपने माता पिता को, लड़कों को बता रहा हूँ, लड़कियों के लिए तो फिर भी थोड़ा सा अलग सा प्रोग्राम है, वो भी प्रोत्साहन कर सकती हैं, ठीक है। पर फैक्ट ये है कि आप नहीं ले जाके जा सकते, क्योंकि आपका परिवार जाएगा, वो जाएंगे, आपका परिवार ढाई घंटे आउटिंग चाहता है, उनसे आधा घंटा चला जाता है, क्योंकि बुजुर्गों का अपनी लिमिटेशंस हैं, अपने इंटरेस्ट हैं, तो उनको इंडिपेंडेंट जाना पड़ेगा। स्पेशली अगर उनके हाथ पैर सही चल रहे हैं और टैक्सी में चले गए तो कर ही सकते हैं। थोड़े और बुजुर्ग हैं तो असिस्टेड टाइप में, में लेके जाना पड़ेगा आपको, इन द सेंस कि आपको बड़े शहरों में तो सारी फैसिलिटीज़ हैं, खाना खाने बाहर जाना उनका मन करता है जाके कहीं डोसे खा के आ जाएं, कभी गोलगप्पे खा लें, वो कभी निकले ही नहीं। घर में वो दाल खिचड़ी, खिचड़ी दाल, मूंग की दाल, जीरे का तड़का, ये तड़का वो तड़का, सूखी रोटी, फिर वो आ, लौकी लौकी टिंडा, और फिर उसके बाद पेठा, और पक गए यार बूढ़े, क्या हो गए, मतलब ये चटकारे कभी कभी मन नहीं करेगा, महीने में एक दो बार भी नहीं करेगा। इतने बड़े बड़े शहरों में इतने I see lot of sometimes Gurgaon में तो मैं देखता हूँ लेडीज़ आ रही हैं, बुजुर्ग सारी एट्टी से ऊपर हैं, ठीक है, और उनका अपना क्लब बनाया हुआ है तो वो खुश हैं। अगर आपको ऐसा ज्वाइन करवाना है तो आप अपना क्लब ज्वाइन करो। कई केसेस में ऐसा होता है कि एक ही पेरेंट रह जाता है, दो पेरेंट हैं ही नहीं, तो वो एक पेरेंट को आप कहीं दूर बैठे हो या आपकी वो लिमिटेशन है जो मैंने पहले समझा दी, तो आपको ज्वाइन कराना है ऐसा जो भी ग्रुप, चाहे किटी पार्टी का हो, महिलाओं का हो, पुरुष का हो, जिसका भी, जहाँ थोड़ी वो आउटिंग और ये सब कर सके, मूवीज़ दे सकें, आजकल के बड़े पर्दे पे देख सकें। अभी ये कौन सी रॉकी रानी और जो भी है उसका उनको कम से कम पता तो चले आजकल के बच्चों का हो क्या रहा है।
आजकल का ज़माना क्या है, कई बार क्या हो रहा है, पेरेंट्स इतने बूढ़े हो चुके हैं, उनको अपने बच्चों से इतनी शिकायत है, उन्हें ये नहीं पता कि नई जनरेशन में क्या हालात हो चुके हैं, कहाँ तक पहुँच चुके हैं और क्या-क्या हो रहा है। आजकल वो सारी पिक्चरें जो बन रही हैं ना, उससे पहले ये जो मेरे जितने भी ऑथर्स हैं ना, ये मूवी बनाने वाले स्क्रिप्ट राइटर्स वगैरह हैं, सब यहीं मेरे चैनल से ही कंटेंट चुरा के बना रहे हैं। इससे पहले वो रणवीर कपूर वाली बनी थी, श्रद्धा कपूर और कौन, वो कौन सी पिक्चर थी, मैं झूठी तू झूठा ऐसा करके, और अब ये रॉकी रानी, सारे मेरी थीम्स ही हैं ये। ये चैनल का कोर एक्सपर्टीज़ है जो कॉपी हो रही है, विच इज़ गुड, क्योंकि वो जो इस तरह की चीज़ें ऐसे लेवल से निकाली जाती हैं जो इंसान इतने फेमस ना होता कि हम मेरे जैसा आके ऐसा बोले भी, क्लेम भी करे तो भी लोग कई हंसें, अरे तू क्या इतने तो सब्सक्राइबर है, ऐसे क्या और इतनी बड़ी पिक्चर। हाँ ऐसा ही है, आइडिया कहीं ऐसे ही चुराया जाता है, बड़े बड़े कवि भी चुराते हैं छोटे छोटे कवियों का, ठीक है, तो ठीक है, विच इज़ ओके. वो सारी थीम्स क्योंकि दो साल तीन साल से मैं ही ये कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद <clears throat> चौथी चीज़ जो आपको सिखानी है पेरेंट्स को, हॉस्पिटल का चेकअप का जाने आने का एक प्रोसीजर। हॉस्पिटल कौन सा पास में है, किधर किधर है, कैसे जाना है, उनके इमरजेंसी फ़ोन नंबर्स, रिसेप्शन के नंबर, एंबुलेंस के नंबर्स, डॉक्टर्स के नंबर्स, कब उनकी ओपीडी होती है, कौन से दिन है, कौन से दिन बुकिंग करके जाया जा सकता है, कौन सी साइट से हो सकती है, कैसे फ़ोन से हो सकती है, वो सारा एक तरीका है। और आजकल हॉस्पिटल्स में बहुत असिस्टेंस है, आप बाहर पहुंच जाओ सीधा वो आपको पकड़ के सब सही करा देते हैं, ठीक है। तो सारी ये चीज़ अवेलेबल है, नहीं तो ओवरवेल्म्ड हो जाते हो। एक बार जाके सब सिखा के आ जाओ, ये वाला यहाँ है, ये लिफ्ट के बटन ऐसे दबते हैं, ये यहाँ जाते हैं, ये डॉक्टर साहब ऐसे हैं। ऐसा नहीं है कि वो पेरेंट्स 88 के हो गए, 88 90 वाले की तो उंगली पकड़नी है भाई, 64 वाले की तो ना पकड़नी है। वो तो अभी भी दम है ना, जब लड़ाई झगड़े होते हैं तो घर में पूरा दम निकलता है। मैं sixty eight, seventy, seventy two years old parents को इतना चिल्लम चिल्ली करते देखता हूँ, मैं कहता इतनी जान लेके बैठे हो तो फिर ये बीमारी की नौटंकी क्यों करते हो, ये तो आप तो खूब जान है। जो मेरे कंसल्टेशन में आती है जनता खुद ही अपना इलाज कराने के लिए, समझने के लिए, तो वो वही बताते हैं कि तो चिल्लाते में चिल्लाते हो आप, हाँ तो चिल्लाते हो फिर आप बीमार भी हो, हाँ बीमार हो इसलिए चिल्लाते हो, चिल्लाते हो इसलिए बीमार हो, या बीमार हो ही नहीं। तो ये रियलाइज़ करना है कि वो प्रोसीजर जा सकते हैं, क्योंकि उनको आपको सिखाना है, डियर पापा, dear mummy, you are just sixty four, you are just sixty five, okay, and you will live till ninety eight. अभी से आपकी 65 से सेवा कर ली तो बहत्तर तिहत्तर साल तक हमारे गोडे टूट लेंगे, फिर आपका तिहत्तर से 95 का कौन करेगा पापा जी मम्मी जी, कर लो जब तक आपके चल रहे हैं। ऐसा कोई ग्रेट काम नहीं है आपकी लाइफ में करने के लिए, प्लीज़ सीख लो, प्लीज़ पापा, please mummy, my dear. And उनको सब बताओ हॉस्पिटल में, वो इतने स्वयं हॉस्पिटल्स और कहीं कॉफ़ी यहाँ मिलेगी, यहाँ बीस रुपये देने हैं, यहाँ पचास देने हैं, कृपया करके ये कार्ड यूज़ करना सीख लें, डेबिट कार्ड नहीं आता तो, या नोट निकालने शुरू कर लें।
ये इसके लिए आपका बच्चा नौकरी से छुट्टी ले, उसकी आठ हज़ार रुपये का दिन निकलता है, दस हज़ार रुपये का दिन है, उसकी छुट्टियाँ बहुत लिमिटेड हैं, उसको अपनी बीमारी के लिए भी लेनी है, उसको बच्चे की बीमारी के लिए भी लेनी है, उसको आपकी बीमारी के लिए भी लेनी है, फिर वो घूमी घूमी तो दस दिन जा ही नहीं सकता। क्यों आप उसका जब ज़रूरत ही नहीं है, इमरजेंसी होगी फिर तो सभी आ जाएंगे, इमरजेंसी में तो पड़ोसी भी आ जाएगा, पड़ोस का रिक्शा वाला भी आ जाएगा, बगल वाले का चौकीदार भी आ जाएगा, इमरजेंसी में तो जो होना है हो जाएगा। रूटीन का जो चाहे रूटीन चेकअप, क्योंकि बुढ़ापा तो अपने में एक रूटीन है। कितने साल चलता है बुढ़ापा? जब तक आप जिंदा रहते हो, क्योंकि एक बार आप बूढ़े हो गए, आप पैंसठ सत्तर के हो गए, आपके कोई भी बीमारी जो सिक्सटीज़ में आ जाती है उसने जाना है क्या? उसने आप ही के साथ जाना है। तो अब वो कि, कितनी आरती उतारें आपकी उसकी? कई बार मैं प्यार से बोलता हूँ, कई बार मैं सरकाज़म लगता है लोगों को, पर मैं होम ड्राइव करना चाह रहा हूँ ये पॉइंट कि ये चार प्रैक्टिकल चीज़ें कैसी लगी अभी तक। प्लीज़ मज़ा आ गया जिनको तो अभी यहीं मज़ा आ गया लिख दो। पाँच छः सात तो बहुत मज़ेदार हैं, बहुत ही अच्छी हैं, प्रैक्टिकल है। पाँचवीं, अपने पेरेंट्स को, छोटा शहर हो भावें बड़ा शहर हो, बड़े शहर में तो ये अर्बन क्लैप और ये सब ऐप मिलते हैं, ये यूज़ करना सिखा दो। अदरवाइज़ भाई तीन इलेक्ट्रीशियन, तीन प्लम्बर, तीन कारपेंटर, इस तरह के जो भी सर्विसेज होती हैं, इन सब के नंबर उनको दे दो। एक नहीं मिलेगा दूसरा मिल जाएगा, दूसरा नहीं मिलेगा तीसरा मिल जाएगा। ये वो हैं जो आपने वेरीफाई कर लिए हैं, क्योंकि बुज़ुर्ग हैं, ऐसे ही आप किसी को भेज नहीं सकते घर में। ये वो लोग हैं जब आप रहते हो तब आप बुलाते हो, बरतते हो और आप उनको बताते हो कि भाई ये काम करने को बोलेंगे, चुपचाप कर लेना। और इनकी आदत है पाँच सौ रुपये के काम पे दो सौ देने की, तो चुपचाप तू दो सौ ले लेना और मेरे को पेटीएम कर पे नंबर दे देना, तीन सौ मैं दे दूँगा, नहीं तो ये आधी जान यहाँ ऐसे निकल जाएगी, और निकल जाएगी तो फिर तबीयत ख़राब होगी तो फिर मेरे मेरे को ही आना पड़ेगा। यहाँ पेरेंट्स तीन सौ रुपये बचाने के लिए बच्चों के तीन लाख रुपये लग जाएं, उनको फ़र्क नहीं पड़ रहा। ये जीवन का कटु सत्य है। ये, ये ऐसे क्यों बात कर रहा है, ये, ये क्यों बात कर रहा है, ये सत्य है। उन्हें अपना पैसा समझ में आता है। तो आपको भी पता है, आप यहाँ पे सेवा कर रहे हो या अपने तीन लाख बचा रहे हो, वो देख लो। ये प्रैक्टिकलिटी बता रहा हूँ मैं आपको, क्योंकि वो पैसे आप ही के लगने हैं, क्योंकि ये इनमें कचर कचर पचर कचर पचर रहता है। अगला पॉइंट इसी से रिलेटेड है, छठा point, teach your parents, request them, beg them. Teach, request, beg. Beg तो बिल्कुल कि जो मेड्स हैं ना, जो घर में आती हैं, झाड़ू पोछा करती हैं, कोई किसी घर में खाना बनाती होगी, बर्तन करती है, कि ये उनसे ना उलझें। उनको बोलो ये आपका डायरेक्ट सेवा कर रही हैं, इनसे पैसे और चिक चिक और काम में मत उलझो। और प्राइवेटली मेड्स को बुला लो, उनको बोलो तेरे को पता है मम्मी कैसी है, पापा कैसे हैं, इन्हें सुधरना तेरी नज़र में नहीं, जो मतलब कि कुछ बोलना बंद कर दें। बोलो बुढ़ापा है, बुढ़ापे में अपना शरीर दर्द होता है तो जो आगे मिलता है उसी पे वो निकलता है। बोलो हम तो दूर रहते हैं, पर ये ड्यूटी हमारी है कि हम पे निकले, तेरे पे ना निकले। तेरे पे निकलेगा उसका खामियाजा मैं तेरे को दूंगा। तो तेरे को अगली बार तनख्वाह बढ़ानी है, कुछ करना है तो मुझे बता दे। और अगर मेरी माँ तेरे को दो दिन, चार दिन, पाँच दिन में छुट्टी के पैसे काटती है और तेरे को छोड़ के भागने का मन करता है तो प्लीज़ कृपया करके मुझे कॉल कर दे, मैं तेरे को पेटीएम कर दूंगा। उनसे मत उलझ, उनको आनंद आने दे कि क्या मेड मिली हुई है, पैसे भी काटती हूँ, डांटती भी हूँ, डरती भी है, वो बड़ा आनंद आ रहा है। और चुपके से आपने उसको बता रखा है मेड को। अदरवाइज़ क्या होगा, मेड हर चौथे दिन पाँचवें दिन छोड़ के चली जाएगी। इन मेड्स की भी एसोसिएशन हो रखी है आजकल, सब एक दूसरे को जानती है। आए वो कोटी, वो कोटी, वो फ्लैट, वो कोटी, अरे उसमें तो ऐसा है, वो तो ऐसा पागल है, वो तो ऐसा करेगा, जाना नहीं, जाना नहीं। फिर क्या होगा, आपकी परिवार में माता पिता के रहने में कोई मेड नहीं आ रही, तो आपकी मम्मी अब परेशान है, उदास हैं। आपके पापा के कॉल आते हैं, भाई बहू आ जाए, तुम आ जाओ, हमें पूछ लो, घर में सफाई नहीं हुई, खाना। अरे तुम्हारे साथ कोई रहना ही नहीं चाहता भाई, वो ये नहीं बताएंगे ना हम रहना चाहते ना तुम, तुमने तो किसी को वहाँ वैसे भी नहीं टिकने देना। तो अपने सब्सिडाइज करो अपने खर्चे, ऐसा लगने दो कि आप मेड लगवाओ, बोलो पापा मैंने मेड लगवाई है, ये वाली बहुत अच्छी है और ये वाली तो पापा चार हज़ार नहीं लेती, ये तो बाईस सौ रुपये लेती है मम्मी, पता नहीं इसको रेट नहीं पता, वो अठारह सौ आप ही दे रहे हो, अठारह सौ आप ही दे रहे हो। और बोलो मम्मी छुट्टी लेगी तो इसको बता देना पैसे कटेंगे, और भाई तू टाइम पे आ जाना। फिर भी मम्मी एंड में वो कुछ ना कुछ तो करेगी, बिस्तर के नीचे से साफ़ नहीं हुआ पीछे से ले जाओ। जब मेड वो ऐसे ऐसे करके ना जारी होती, साड़ी वाड़ी करके अपनी ऐसे, ओके मैं चली, कहाँ चली तू, वो तो रह गया। तो इस चीज़ के लिए मेड को बोलो ऐसा होगा मैं तेरे को कॉम्पनसेट करूँगा। सारा खेल पैसे का है यार, पैसा मिल जाए ना, जहाँ दस रुपये डिज़र्व करते हो ग्यारह मिल जाए, कोई नहीं रोता। ये सारी नौकरियों में भी रोना यही है, बॉस चूसता है, चूसने को कोई ऐसा नहीं कि तकलीफ़ है, तकलीफ़ है कि वो तनख्वाह एक आदमी की दे रखे और काम दो आदमियों का कर रहा है, तो वो रोना वो है। अगर तनख्वाह एक की मिलके और एक पॉइंट वन का पैसा मिल जाए तो सभी खुश रहते हैं, ठीक है, नौकरियों में ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन ये आपको कैसा आइडिया लग रहा है, क्या ये ऐसा हो सकता है? ये आपकी डेली लाइफ में जो मैंने छः पॉइंट बताया, सातवां भी बहुत प्यारा और इम्पोर्टेंट पॉइंट है। ये छः पॉइंट से आपके पेरेंट्स की लाइफ में एक रिलीफ और एक खुशी आएगी और उनकी बिटरनेस कम होगी, फ्रस्ट्रेशन कम होगी। जिस घर में बुजुर्ग, जिस परिवार में, जिस खानदान में बुजुर्ग दुखी हैं, वो खानदान कभी सुख नहीं हो सकता। ऐसा मैं बता रहा हूँ गुरुजी, ऐसा ये सब लोग ये, ये भी करते हैं, पर फैक्ट ये कि इनने तो अब क्या है, कुछ भी कर लो रोना ही है, तो फिर वो तो खुशी आनी, क्योंकि प्रैक्टिकल कहीं अपना दर्द निकाल नहीं रहे ना प्रैक्टिकल। और कहते हैं तुम नहीं आते, अरे तुम्हारे आने से क्या हो जाएगा, वो लड़का आके बैठ जाएगा, वो फिर लड़का प-, पाँच मिनट बात करेगा, दस मिनट बोलेगा वो दुकान का क्या हुआ, एड़ा वाले प्लॉट का क्या, उसने तो ये बात करनी है पाँच दस मिनट बाद, और क्या बात करेगा। फिर बोलोगे तू तो मेरे पैसे के लिए, हाँ पैसे के लिए इंटरेस्टेड है, फिर क्या बात करें बताओ आप, क्या बच्चा क्या बात करे। आपने उसको बोलना है तो तू तू ठीक खाया कर, तू ठीक सोया कर, तू ठीक सोए, एक लड़की को तू ठीक है, तू पतली है, तू मोटी है, सब ऐसी। अरे तुम कौन से मतलब इतने फिट रहे हो, जैसे तुम रहे हो ऐसे तुम्हारे बच्चे रहेंगे। अब उन बच्चे अच्छे नहीं लगते, बेडौल होते हुए पेरेंट्स को, ये भी प्रॉब्लम है, खुद कब के होके बैठे हुए हैं। कोई बात नहीं, सरकाजम में माता पिता की इज्जत और सेवा करने का वीडियो है, ठीक है, इसको मैं वो नहीं करता। सातवां पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, और बुजुर्ग बिल्कुल नहीं कर रहे, आदमी भी नहीं कर रहे, सिक्सटीज़ वाले, सेवेंटी, you see any sixties में सेवेंटीज़ में आदमी और सी एनी महिला, अरे बूढ़े हो गए हो तो क्या हो गया, पैसे तो हैं, ये इतने बाल आपके आड़े टेढ़े हो रखे हैं, आपके हाथ पैर वैसे टेढ़े हो रखे हैं किसी किसी बीमारी के, तो उस पर कुछ मसाज मसूज, यहाँ मुंह पे मसाज मसूज करा लो। अपने पेरेंट्स को सलून की मेंबरशिप दिलाओ जो अच्छे शहरों में है, और सभी आजकल इंडिया में सभी अच्छे शहर हो गए हैं, चालीस चालीस परसेंट तक डिस्काउंट है अगर एक बार मेंबरशिप ले लेते हो। मैं तो गुड़गांव जैसा शहर है उसी की बात करता हूँ, मतलब ऐसा चीज़ है कि आपने पंद्रह बीस हज़ार दे दी, मेंबरशिप ले ली, तो जो भी बाल कटाने जा रहा है चालीस परसेंट है, तो पेरेंट्स तो सोच लो चालीस परसेंट में ही निपट गए, आपकी जेब से तो गया ही कुछ नहीं। तो उनको जो लो मैनिक्योर कराओ, मम्मी पेडिक्योर कराओ, यहाँ गर्दन में मालिश कराओ, यहाँ पीछे कराओ, चाय करो, हर पाँच सात दिन इंश्योर करो, कभी बाल कटाने जाओ, कभी फेस पे मसाज कराओ, कभी हाथों की कराओ, कभी मैनिक्योर कराओ, कभी पेडिक्योर कराओ, और जो पचास टंटे इनने खोल रखे हैं पूरी यहाँ गर्दन मसाज, ये वाली वो वाली, ये ट्रीटमेंट वो कराओ कराओ। साल का कितना लग जाएगा, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार लग जाएगा, लगने दो, उनका बिटरनेस तो कम हो रही है। और कई बार तो गिफ्ट कहते हो, एक आधी चीज़ तो बोलते हो मेरी तरफ से गिफ्ट है, आपका हैप्पी बर्थडे पे तो कुछ करा नहीं मैंने, ना आपकी हैप्पी एनिवर्सरी पे कुछ करता, चलो ये आपको गिफ्ट कर दी। Gift massage to your mother और फादर। बातें आजकल बड़े शहरों में तो हो चुका है, छोटे शहर में भी जुगाड़ कर सकते हो। एक कोई लेडी है जिसको मसाज करनी आती है, हर इंडिया के हर शहर में आपको मसाज करने वाले लोग मिल जाएंगे, कोई ऐप से आएंगे, कोई कॉल से आएंगे, कोई वैसे जुगाड़ करके आएंगे, चाहे गांव पकड़ लो चाहे शहर पकड़ लो। ये पहले इंडिया के गांव में सारी ये जो लेडीज़ प्रेग्नेंट होती थी, कोई बूढ़ी होती थी, बीमारी मसाज करने वाली सारी हैं, तो पकड़ो उन्हें और करवाओ अपने पेरेंट्स को, और बोलो शरीर पे लगाओ ऑयल, आपकी शरीर पे ऑयल लगेगा, वो ड्राइनेस नहीं रहेगी स्किन की, चिड़चिड़ापन नहीं रहेगा, शरीर में तरावट सी आएगी, कुछ डलेगा। वो वो लेते हो ना, रोटी लेते हो और उस पर चोपड़ देते हो, आए गच सी हो जाती है। फिर वो नॉर्मल परोठा सा बनाते हो, प्लेन सा बिना नमक वाला, और उसमें चीनी डाल के और घी डाल के और ऐसे बढ़िया चूरमा, हरियाणा वालों को समझ में आएगा, गच हो जाता है ना गच, और शरीर भी ऐसे गच हो जाएगा। लगाओ उस पर क्रीम, घी, तेल, ऑलिव ऑयल, सर में तेल, यहाँ तेल। अब आप, अब आप माता पिता देखो, अब मैं समराइज़ करता हूँ वीडियो, ठीक है। माता पिता कहीं जाना है, आधे टाइम तो लोगों की जो प, प, पिता है ना जिनके, वो बुढ़ापे में उनने कहीं जाना नहीं, बगल में कोई ताश पीटेगा, कोई बगल में बूढ़ों के साथ बैठेगा, कोई टाइम पे वो जो लेडी है ना उसको जाना है, वो क्या करे बेचारी, उसको रिश्तेदार के जाना है, उसको शॉपिंग करनी है, उसको बाज़ार जाना है, कुछ वो जा नहीं सकता। कहता है बुढ़े तू गाड़ी गाड़ी तो आती भी चलानी पर चलाता नहीं, गाड़ी पड़ी है। इस महिला के पास इतना दिमाग नहीं कि वो ड्राइवर मंगा लूँ या मैं कुछ कहीं घूम लूँ, मैं कहीं इंडिपेंडेंट हो जाऊँ। वो इस आपस में लड़ते रहते हैं, ये आपस में इतने लड़ते हैं पेरेंट्स की, मतलब ये हाल हो चुका है कि बच्चे काउंसलर बन गए हैं। बच्चों बच्चों की अगर मैरिड लाइफ में गड़बड़ ना चल रही हो, जो कि आजकल कईयों की में चलती है because of whatever reasons, तो पेरेंट्स उनके, तेरी मम्मी ने कहा, तेरी मम्मी ने, आपके साथ ही हो रहा है, कॉल आते हैं आपको, तेरी मम्मी को देख, तेरे पापा क्यों फ्रस्ट्रेटेड हो यार, तुम घूमने फिरने डेट पे जाओ, पैसे लो, फूकोगे शरीर पे, मतलब छाती पे लेके जाओगे, जब तक वो बच्चों को देके जाओगे उनकी वैल्यू पता नहीं कितनी हो जाएगी, एफ डी जो करा रखी हैं उनकी, कुछ नहीं बनने वाला। एसेट्स तो फिर भी कुछ दे जाएंगे, सब अपने पैसे लेके खर्च कर लो अपने पे, फ्रस्ट्रेशन कम आएगी, बहुत साल जीना है। ये शरीर है ना और ये जो हाथ है, इनको लगाओ, क्रीम क्रीम लगाओ, फॉरेस्ट एसेंशियल के लगाओ, इसके लगाओ। मैं नाम बताऊँगा तो बोलेंगे तो एफिलिएट कोई मार्केटिंग नहीं है, ऐसे ही नाम बता रहा हूँ मैं, कुछ कुछ भी लगा लो, महंगी देसी घी लगा लो, बढ़िया वाला, कुछ भी लगाओ, पर जब शरीर आपका अच्छे से काम करेगा बाहर से, और ऐसे ऐसे आपके पैसे चले जाएंगे, फिर ड्राइवर आपका आ जाएगा, हॉस्पिटल में आपको आना जाना आ जाएगा, दवाइयाँ पता है कहाँ से कलेक्ट करनी आ जाएगी, मूवी देखने जाओगे कभी रेस्टोरेंट में एक आधी बार जाओगे अपनी उस महिला के साथ जो आपकी पत्नी है पिछले पचास साल से, चालीस साल से, पैंतालीस से, कभी तो कुछ अच्छा लगेगा। ज़रूरी तो ना किसी और के साथ जाना, प्राइवेसी भंग करने उनकी और अपनी। जाओ बैठो प्यार से, मीठे दो बोल बोलो, नहीं खाना खाया जाता बहुत ज़्यादा, थोड़ा खा लो, जूस पी लो। अरे जो आपके दिन बड़े शहरों में तो इतने टंटे हैं, जो आप so called organic good food वो सब वहाँ बाहर मिलता है। वो अलग बात है हज़ार दो हज़ार तीन हज़ार रुपये खर्चने पड़ते हैं, बट मिलता है, अच्छे एनवायरनमेंट मिलता है। देखो तो सही हो क्या रहा है, देखो तो सही इंडिया ने कैसे तरक्की कर ली, हो क्या रहा है बाहर जा जाके देखो। इलेक्ट्रिशियन, प्लम्बर, कारपेंटर, इनके नंबर रखो। ये इतने हाथ का लोहा का शनिदेव हैं सारे, इतना काम करते हैं, इनके पैसे मत काटो। ये शनि के पैसे यहाँ काटोगे वो आपके हड्डी में पीड़ा देगा। सुन रहे हो भाइयों बहनों, नहीं अंकल आंटी हो, मेरे से उम्र में बहुत बड़े, मैं तो बाल धोले हैं, उम्र कम है, ठीक है। तो वो शरीर में दर्द हो रहा है, और शनि का जो भी काम करते हैं, कौन है शनि? जो Sango Life Sutras में तो इस तरह के वीडियो आप समझते हैं, एस्ट्रोलॉजी। शनि कौन है? निचले तबके के जो लोग हैं, जो मेहनत का काम कर रहे हैं बेचारे, हाथ पैर का काम कर रहे हैं, पसीना बहा रहे हैं, उन लोगों के चवन्नी अठन्नी बचा के वो सरकार बहुत खुश होगा, ठाकुर बहुत खुश होगा, कौन खुश होगा? कोई खुश नहीं होगा, गब्बर खुश नहीं होगा, जो भी है, जिसको भी आप समझना है, जो भी दुनिया चला रहा है, ठीक है, कोई खुश नहीं होगा। वो आपको पीड़ा मिलेगी, फिर कहते हैं और मिजरेबल, फिर उसके दो रुपये और काट लो और मिजरेबल, फिर और काट लो किसी के, मैं मिजरेबल, फिर लोग आना बंद कर देते हैं। एक स्टेज ऐसी आती है कोई इलेक्ट्रिशियन नहीं आता, कहते हैं उस घर में आग लगी पड़ी है बिजली में, मेरे को नहीं जाना, वो पैसे नहीं देती वो, वो नलका फटा पड़ा है, प्लम्बर नहीं आने को तैयार, पिछली बार फिर पैसे काट दिए थे, क्यों? कौन जाएगा? इन लोग के पास बहुत काम है भाई। कोई आज के दिन जहाँ सिर्फ बुजुर्ग रह गए हैं ना, ना मेड काम करने को खुश है, ना ये लोग जाने को खुश हैं, ये भी एक फैक्ट है। उनसे पैसे निकलते नहीं, किच किच पिच पिच बहुत ज़्यादा है। नेचर चेंज कर लो, सबने बूढ़ा होना है, और जो हो रखे हैं उनको सिखा लो, पेरेंट्स को सिखा लो, और ये सारे सर्विस प्रोवाइडर्स को प्लीज़ अपना नंबर दे दो, बोल भाई जब भी मेरी माँ कॉल करे, बाप कॉल करे, जी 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 मैडम, ऐसे करके एकदम पहुँच जाओ एकदम, जी मैडम, मैडम आपके बेटे ने बोला है इसलिए हम आते हैं, ऐसे करके फीलिंग बेटे, अच्छा मेरे कहने पे नहीं आते तुम, बेटे के कहने पे आते हो, अच्छा पैसे तो हमसे लेते हो। ये कॉमेडी भी लगेगी <laughs> लोगों को, पर ये सारी प्रैक्टिकलिटी की बातें बता रहा हूँ, please do that. And salon वाली मेंबरशिप तो ज़रूर दिलाने की ज़रूरत है आप लोगों को, बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरत है, because body जब बाहर से well oiled, massaged and groomed है, शरीर से खुशबू आ रही है और सॉफ्टनेस है, हाथों में सॉफ्टनेस है, एकदम मुलायम मुलायम से हाथ हैं, ऐसे ऐसे दबाओ ना, बड़े सॉफ्ट सॉफ्ट से हाथ हैं और चिड़चिड़ापन नहीं है, हड्डियों में दर्द कम हो रहा है, या किसी ने कोई भी मसाज कर दी खून चल पड़ेगा। आधे तो जो सेवेंटीज़ टच कर जाते खून ही नहीं चलता, अब कहाँ से चलाएं? वॉक कर लो कितनी भी करते रहो, फिर वो वॉक से थोड़ा ऊपर चला गया, यहाँ दबवा लो, मसाज करवा लो, वो चलेगा। जब वो चलेगा तो ब्रेन में भी जाएगा, पेट में भी जाएगा, डाइजेशन भी होगा, लीवर में, सब जगह जाएगा। फिर थोड़े दिनों में ऐसे ना आंखें खुल सी जाती हैं, भाई तू सही कह रहा था, मैंने तो बहुत लोगों को, मैं तो हज़ारों लोगों को भला कर चुका हूँ। नहीं भाई तू जी सा आ गया, कुछ खुल सा आ गया भाई। वो सारी बीमारियां तो इसलिए हो रखी हैं कि खून सा चलता नहीं, सब अटक गया सब जगह और चिड़चिड़ापन है, कचर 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 कचर। तो प्लीज़ आज सबका मैंने भला कर दिया, जितने भी सिक्सटीज़ में सेवेंटीज़ में करा नहीं करा तो बता दो, किसी और यूट्यूब चैनल पे हो रहा है तो बता दो कि भाई वहाँ बताया जा रहा है। सब कुछ और ही बनाने में लगे, मेरे जैसा प्रैक्टिकल कंटेंट तो कोई बनाता नहीं। That's why I am the number one clarity giver in the country. नहीं हो तो आप बता दो।
तो चाहे इस वाले वीडियो को तो शेयर करो, बहुत लोगों को शेयर करो, बहुत भला होगा, सबका भला होगा, शेयर करने वाले का भला होगा, जिसके पास जाएगा उसका भला होगा और वो पुश मिलेगा। ये सातों में से सातों चीज़ें जो करने वाले हैं सेवन अपॉन सेवन करके कमेंट सेक्शन में लिख दो। चैनल की मेंबरशिप लेना चाहते हो, Platinum मेंबर बन के जीवन में सुकून और स्माइल चाहते हो, पर्पस चाहते हो, फुलफिलमेंट चाहते हो, तो Platinum Membership ले सकते हो। लेके देख लो एक बार, लेके देख लो, लाइफ अगर ना बदल जाए, ना खुश हो जाए, ना समझ में आने लग जाए, किसी भी उम्र के हो आप, every person is catered for in Platinum Membership. तो सबसे मेंबरशिप भी आप ले सकते हो। Thank you very much.